गुद्वर्णिंग फ्रेंड ए देखे फ्रेंड वर्णिंग जू यह ना चार पाच महीना हो गया हम लगा थे और देखे ऐसे उपर में जुला हुआ तो इतना सुन्दर भी था अभी भी है लेकिन इस पे जे सुखी पत्ते सब है ना फ्रेंड इस अब को चुनना बहुत इसरे को छूनेंगे देखिए इस तरो जूखा पॉता सब होता है न इस वे सुन्दरता हो जाता है तो बास इसको थोड़ा साइस अ जो है न फ्रैंड इसरे चून देंगे देखिए इस अपसे प्लार इंसका स्विस्ता लेखता है देखने में और यह अच्छा नहीं लगता है देखने में तो इसका थोड़ा सा क्यार करना जरूरी हो गया है तो सोचे बहुत दिन से रखा इसे हैं किया हुआ है तो नहीं कार पा रहे थे और देखे फ्रेंट इसका पत्ते ग्रीन ग्रीन है इसका कुछ अलाग अलग है नहीं डारेक्ट लगता है कोई प्लांट है ना मेरी पंख जो प्लांट है उसमें हैं करके रखे हैं तो इसको हम साप करते हैं प्रेंट पत्ते सब को सुंदर से देखिए इस अब सो चुट देते हैं और जो सुखी सुखी जो भी है सब हार चुन देते हैं और कुछ थोड़ा से मिट्टी भी खतम हो गया देखिए फ्रेंड इसमें पानी डालते डालते ना उपर से पानी डालते हैं पाइप से तो पानी भी खतम हो गया है तो फ्रेंड इसको हम थोड़ा सफाई करते हैं दिखाते हैं सब करके एक हट से मोबाल एक हट से सफाई करना यह तो न तो रखते हैं इसको चून लिए हैं अब देखिए फ्रेंड इतना अब शुकी पत्ता निकला इस घास भी उसी पहो गया था इतना पत्ता निकाले सुखा वला तो आप देखने में थोड़ा अच्छा लगेगा फ्रेंड इसमें थोड़ा सा मिठ्टी डाल देंगे प्रेंड खॉड़ा सा a पानियो डाल देते हैं फ्रेंड थोड़ा खाद बनाया हुए मिट्टी है फ्रेंड उसी को डाल देंगे अब देखिये हैं एदहां पाइबश है थो मिट्टी साइड में Rad लागिया हलका मिट्टी था इसलिए मिट्टी उखार जाता है देखिए थोड़ा सा मिट्टी डाल दे रहे है इसमें पाइंट सर डाल देंगे फिंट देखिया अब मेरा प्लांट अभी ठीक हो गया फ्रेंट अब इसको हम टांग देंगे उपर में जहां था वहीं रख देंगे फ्रेंट और देखिया फ्रेंट यह सब दोठो आउर है यह देखिये इस दोनों को साप करेंगे फ्रेंट इस सब पड़ा हुआ था टंगा हुआ था तो नहीं सफाई होता है सोचे कि आज इसी का काम करते हैं फ्रेंट देखिये यहाँ पर देखिये चापति सूक रहा है फ्रेंट यह देखिये पिछले साल का है स्टोक है कुछ-कुछ हम ना भी लिए इस पे से और लगा आए हैं अब फ्रेंट यह देखिये मेरा काम हो गया है फ्रेंट यह छोटा से वीडियो अप लोग को कैसा लगा यह वांडिक जू जो है फ्रेंट यह बहुत सुन्दा लगता है इसका मिट्टी अब जितना हालका रखेंगे ना फ्रेंट म कोत्रा ही अच्छा है हम तो कोकोपीट यूज नहीं करते हैं फ्रेंट हम तो कोकोपीटा एक बार थोड़ा सा खड़े थे यूज किये थे आ मेरे पास ओ लक्री का यह चूड है ना जो कुन्नी बुला जाता इसको वही चीज हम रखे हुए हैं घर में ही एक दिर साल पहले अधिर साल पहले बना था कुछ लकडी का समद तो उसी में से जो निकला है ना फ्रेंट उसी चूड को हम रखे हुआ हैं बोड़ा में कसके वही सब पानी में फुला देते हैं उसके बाद में उसको मिट्टी में मिक्स करते हैं वो डालते हैं हलका होने के लिए पत्ता सब को डालते हैं तो मिक्स करके हलका बनाते हैं मिट्टी को तो हम डालते हैं और बालू भी हम कम यूज करते हैं क्योंकि बालू मिट्टी में मेरा बालुहट ज्यादा है तो फ्रेंट मेरा वीडियो कैसा लगा है फ्रेंट बताईएगा और लाक शार कीजिएगा नए दोस्त लोग प्यार से एक टो सब्सक्राइब कर दीजिएगा मेरा मनोबल बना की रखेगा फ्रेंट थेंक यू